एक दिन की बात है, काफी रात हो गई थी मगर मोटू को नींद नहीं आ रही थी। वह सोने की कोशिश कर रहा था मगर उसे नींद नहीं आ रही थी। लेकिन वह पतलू को नहीं उठाना चाहता था क्योंकि वह दिन भर काम करके बहुत अधिक थक गया था। लेकिन मोटू ने कोई भी काम नहीं किया था, इसलिए उसे नींद नहीं आ रही थी। फिर वह उठकर बाहर घूमने के लिए चला गया। तभी मोटू देखता है कि एक बिल्ली रात के समय में किसी के घर से चोरी करके आ रही है। उसके पास एक हार था, वह उसे लेकर आ रही थी। मोटू उस बिल्ली से वह हार लेना चाहता है, लेकिन बिल्ली वहां से दूर भाग जाती है। बिल्ली को पकड़ना आसान नहीं था। बिल्ली दीवार के ऊपर चढ़ जाती है, लेकिन मोटू भी उसे आज पकड़ना चाहता था। वह बिल्ली के पीछे जाता है। फिर बिल्ली मोटू की छत पर जाती है, फिर मोटू भी छत पर आ जाता है। वह बिल्ली को आज पकड़ना चाहता था क्योंकि उसके पास एक हार था। बिल्ली भी देखती है कि मोटू आज उसका पीछा कर रहा है। मोटू की छत ऊपर से टूटी हुई थी। बिल्ली उसमें से नीचे गिर जाती है और मोटू भी नीचे आ जाता है। मोटू पतलू पर गिरता है। पतलू को बहुत दर्द होता है। मोटू पतलू से कहता है कि बिल्ली चोर है, मैं उसे पकड़ने आया हूं। पतलू बिल्ली को देखता है जिसके पास एक हार होता है। फिर दोनों बिल्ली के पीछे पड़ जाते हैं। सुबह तक ऐसा ही चलता रहता है। जब सुबह हो जाती है तो लोग देखते हैं कि मोटू और पतलू दोनों बिल्ली के पीछे है। इस तरह वह दोनों बिल्ली को पकड़ लेते हैं। फिर उससे वह हार भी लेते हैं। दोनों की वजह से आज बिल्ली को पकड़ा गया था। फिर सभी लोग बहुत खुश हुए क्योंकि वह बिल्ली को पकड़ चुके थे, क्योंकि बिल्ली ने चोरी की थी। लेकिन जब सभी मोटू को देख रहे थे तो पता चलता है कि वह अब सो गया है। रात भर मेहनत करने के बाद उसे नींद आ गई थी, लेकिन पतलू की नींद मोटू खराब कर चुका था। एक दिन रात को जब मोटू और पतलू दोनों सोए हुए थे तब उन्हें एक सपना आया और पूरी रात दोनों एक ही सपना देखते रहे। उस सपने में मोटू राजा बना हुआ था और पतलू उसका सेवक। जब सुबह हुई तो दोनों जाग गए और आपस में अपने सपने के बारे में बात करने लगे। तभी दोनों को पता चला कि दोनों का सपना एक है। फिर दोनों यही सोच रहे थे कि हमारा सपना एक ही क्यों है और हमने ये एक साथ ही क्यों देखा है। सपने के बारे में पता करने के लिए डॉक्टर झटका के पास गए और पूछा कि कुछ सपने के बारे में बताइए।